नमस्कार, मैं ब्रजमोहन और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. अभी हाल ही में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी राहुल गांधी जी से मिलने के लिए आते हैं, तो इस मुलाकात के क्या मायने होते हैं, क्या इसके मायने देखे जा रहे हैं राजनीतिक क्षेत्र में, इस बात पर चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ में एक वरिष्ठ मेहमान आए हुए हैं, प्रोफेसर अशोक कुमार जी। तो सर, स्वागत है सबसे पहले आपका हमारे चैनल में।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को और आपके दर्शकों को।
जिस प्रकार से आप बिहार की राजनीति को करीब से देखते हैं, आप नालंदा से बिलोंग करते हैं, तो क्या लगता है नीतीश कुमार जी विपक्ष का चेहरा हो सकते हैं केंद्र के लिए?
देखिए, बिहार में पिछले सत्रह साल से माननीय नीतीश कुमार जी मुख्यमंत्री हैं। ये बात सही है कि कभी एनडीए के मुख्यमंत्री रहे, कभी महागठबंधन के मुख्यमंत्री रहे, लेकिन उनका एक ही मिशन था कि हम बिहार को विकसित राज्य बनाने का काम करें और उसी मोड में नीतीश कुमार जी ने बिहार में काम किया है, चाहे जिसके साथ वो गठबंधन में रहें, लेकिन बिहार को विकसित राज्य बनाने के लिए उन्होंने जी तोड़ परिश्रम किया है। और हम समझते हैं कि जिस प्रदेश को, खास करके बिहार को बीमारू राज्य कहा जाता था, उसको कहा जाता था कि इसका इलाज नहीं है, आज जिसको नीतीश कुमार जी जब मुख्यमंत्री बने 2005 में, तो आज बिहार की चर्चा पूरे देश और दुनिया में हो रही है, उनके विकास मॉडल की चर्चा पूरे देश में हो रही है। और आज बिहार यदि कोई आदमी यहाँ से जाते हैं, देश के किसी कोने से जाते हैं, तो बिहार को देख करके वो नीतीश कुमार जी की प्रशंसा करने से नहीं चूकते हैं। देखिए, नीतीश कुमार जी में सारे गुण प्रधानमंत्री के मौजूद हैं और इसका कारण ये है कि नीतीश कुमार जी ज़मीन से ऊपर उठे हैं। एमएलए बने, एमपी बने, केंद्र में मंत्री रहे, तो उनको केंद्रीय विभागों का भी काम करने का अनुभव है और काम भी किया है उन्होंने। जिस विभाग को रेलवे हो, चाहे कृषि हो, चाहे सरफेस ट्रांसपोर्ट हो, इन विभागों में केंद्र सरकार में आदरणीय अटल बिहारी वाजपेयी जी के नेतृत्व में जो सरकार थी, उसमें रह करके बिहार और पूरे देश में विकास के कार्य को अमली जामा पहनाने का काम किया है, उनका अनुभव है। तो माननीय नेता नीतीश कुमार जी में पीएम का सब गुण वर्तमान है, लेकिन यहाँ पर परिस्थिति है क्या कि विपक्ष को एकजुट करना है और हम कह दें कि हाँ नीतीश जी पीएम बन जाएंगे तो वो बन नहीं जाएंगे, लेकिन उनका जो प्रयास है, विपक्षी पार्टियों को एकजुट करने का जो प्रयास है, उसमें यदि वो सफल हो गए तो हम समझते हैं कि narendra_modi जी की और अमित शाह की खैर अब नहीं है, विदाई तय है।
जी। विदाई तय। इस प्रकार से मीडिया दिखाती है, हालांकि मीडिया उन्हीं की है, सब जानते हैं, किसी से छुपा नहीं है किस प्रकार से चाटुकारिता होती है। लेकिन फिर भी जब से मतलब तेजस्वी जी के साथ में नीतीश कुमार की जी की सरकार आई है तो मतलब हर एक मुद्दे को गंभीरता से लेके मतलब बड़ा चढ़ाकर बताया जा रहा है, चाहे तो बेरोजगारों का मतलब आंदोलन का मामला हो भर्तियों के लिए या कोई सा भी मामला, उसको मतलब चार दिन में ही जंगल राज आ जाता है सुशासन से। ये क्या है?
देखिए, अब भारतीय जनता पार्टी के लोग बिहार में सत्ता से अलग हो गए हैं तो उनकी बौखलाहट तो स्वाभाविक है, बौखलाएंगे ही। ऐसा थोड़े है कि छिटपुट घटनाएं नहीं होती है, वो तो आंकड़ा है ना, आंकड़ा है, उसमें बिहार का जो स्थान है आज भी वह हम समझते हैं कि देश के अन्य राज्यों से कम है। आंकड़ा है, चाहे किसी चीज़ का हो, क्राइम का हो, चाहे जो भी हो, वो अन्य राज्यों से भी कम है। जैसे दिल्ली में ज़्यादा होता है, आपका मध्य प्रदेश में ज़्यादा होता है, ये सब महाराष्ट्र में है, ये सबसे भी पीछे है बिहार क्राइम में। तो कहने के लिए तो लोग कुछ भी कह दे सकते हैं, चूँकि सत्ता से हटे हैं तो उनका बौखलाना तो स्वाभाविक है, स्वाभाविक है। सत्ता जब जाती है, कुर्सी जाती है तो कोई आदमी बौखलाता है, तो बौखलाहट में अपना वो सारा संतुलन खो दिए भारतीय जनता पार्टी के जो नेता हैं, वो संतुलन खो दिए हैं और अनाप शनाप जो मन में आता है बोलते रहते हैं।
इस टाइम पे पूरे देश भर में जहाँ पे जितनी भी विपक्ष की पार्टियां हैं उनके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या है?
सबसे बड़ा चैलेंज है एकजुटता।
जी।
उनके विपक्ष के सामने एक सबसे बड़ी जो बात है, चैलेंज है जिसको कह रहे हैं कि एकजुट होना, और जिसमें माननीय नीतीश कुमार जी जी तोड़ परिश्रम कर रहे हैं। हम समझते हैं कि उनका जो काम करने का तरीका है उसमें वो निश्चित तौर पर सफल हो गए। विपक्षी एकता को वो निश्चित तौर पर वो एक करने में सफल होंगे और सफल होंगे तो ये देश हित में होगा, राष्ट्र हित में होगा।
क्या राहुल गांधी, अखिलेश यादव ये मतलब मान्य करेंगे नीतीश कुमार जी को केंद्र के चेहरे के रूप में?
यहाँ तो नीतीश जी ने साफे कह दिया है ना, स्पष्ट कर दिया है कि हम कोई निजी स्वार्थ में नहीं हैं, हम कोई प्रधानमंत्री के कैंडिडेट नहीं हैं, हम तो देश के अंदर जिस तरह से फासिस्टवादी शक्तियाँ सर उठा करके चल रही है और देश की जो संवैधानिक संस्थाएँ हैं उन संस्थाओं पर जो उनका कब्जा हो गया है, देश की जो संपत्तियाँ हैं उसको औने पौने भाव में देश की दो पूंजीपतियों के हाथों में बेचा जा रहा है, ये सारी चीज़ जो है देश हित में नहीं है और इसके खिलाफ में देश के लोकतंत्र को, संविधान को बचाने के लिए नीतीश कुमार आगे निकले हैं। और नीतीश कुमार एक जीवट के आदमी हैं, वो जिस काम में लगते हैं मनोयोग से लगते हैं और उस काम को अंजाम तक पहुंचाने का प्रयास करते हैं। हम समझते हैं कि उसी काम में नीतीश जी की सफलता मिलने वाली है।
तो जैसे लोग आरोप लगाते हैं कि मतलब बीजेपी के साथ बात नहीं बनी इसलिए नीतीश कुमार जी विपक्ष को साधने की तैयारी कर रहे हैं, तो मतलब जो बीजेपी के लिए मतलब क्या ऐसे और काम हो सकते हैं बीजेपी के लिए मेन फैक्ट जिससे वो मतलब उसकी विदा विदाई तय हो जाए?
हमने कहा कि आज देश के अंदर दो बात हमने पहले बताया कि देश के अंदर जितनी संवैधानिक संस्थाएं हैं सब पर उनका कब्जा है, जैसे चाहते हैं वैसे जैसे, समझ गए कि नहीं, वो सब पर कब्जा कर लिए। दूसरी जो बात है, देश की जो संपत्तियां हैं, चाहे रेलवे हो, एयरपोर्ट हो, एल आई सी हो, बी एस एन एल हो, ये सारी संपत्तियों को औने पौने भाव में पूंजीपतियों के हाथ में ये बेच रहे हैं। तो इससे क्या हो जाएगा? आप सुने होंगे ईस्ट इंडिया कंपनी देश में आई थी व्यापार करने के लिए और धीरे धीरे देश को कब्जा कर लिया, कर लिया ना, राज करने लगा। तो ये पूंजीपति के हाथों ये बिक गए। अब पूंजीपति जैसे कहेगा वैसे ही करेंगे, कठपुतली हो गई सरकार। तो उससे बचाना है देश को, तो देश को बचाने के लिए विकल्प तो खोजना पड़ेगा ना। आप विकल्प जब खोजिएगा, प्रयास करिएगा, तो उसमें आपको बड़ी बाधाएं आ सकती है, बाधा आ सकती है। उस बाधा को पार करते हुए जो चलने के लिए चले हैं तो उस बाधा को पार करके चलेंगे तो हम समझते हैं कि विपक्षी एकता निश्चित तौर पर होगी और वो देश हित में होगी, राष्ट्र हित में होगी।
अभी एक सवाल और ले लेते हैं लास्ट का। जिस प्रकार से तेजस्वी यादव एक्शन में दिख रहे हैं, लेना नहीं चाह रहा था इस सवाल को, लेकिन लास्ट में क्योंकि बिहार से आप संबंध रखते हो, ये मेरे अंदर एक उत्सुकता है क्योंकि आप करीब से जानते हैं, तो क्या ये हवा हवाई तो नहीं है कहीं, मतलब एक चुनाव आने का वक्त है, क्योंकि अभी कल परसों की नाइट में मतलब हॉस्पिटल है या तमाम जगह पे जा कर के सीधी मतलब अधिकारियों कर्मचारियों को
नहीं तो ये तो अच्छी बात है ना, ये अच्छी बात है सरकार की के लिए तो ये अच्छी बात है, जनता के लिए भी अच्छी बात है कि कोई मिनिस्टर किसी आ, सरकारी संस्थान में जा कर के उसकी कमियों को खोजता है, उसको दूर करने के लिए वो वहाँ पर जाता है, तो ये तो अच्छी बात है ना सरकार की, तो इससे पब्लिक को लाभ होना है, इसको जनता के लाभ के लिए सरकार होती है। तो सरकार के काम को जो अंजाम तक पहुंचाने के लिए जहाँ कहीं भी थोड़ी बहुत त्रुटि है, उस त्रुटि को दूर करने का प्रयास तेजस्वी यादव जी कर रहे हैं, तो ये तो अच्छी बात है, बिहार की जनता के लिए तो अच्छी बात है। एक मैसेज गया ना भाई कि तेजस्वी यादव रात में भी एक बजे पहुंच जाते हैं, वहाँ डॉक्टर है कि नहीं, नर्स है कि नहीं, कंपाउंडर है कि नहीं, मरीज का को पानी मिल रहा है कि नहीं, टॉयलेट साफ है कि नहीं, सर सफाई है कि नहीं, ये सब चीज़ देख लिए तो एक मैसेज गया प्रशासन में कि नहीं भाई हम लोग सुस्त रहेंगे तो सरकार चुस्त है, हम लोगों पर कार्रवाई होगी। एक भय का वातावरण भी शासन के तरफ से होना चाहिए, तभी ना अधिकारी और कर्मचारी जो काम करते हैं। तो ये तो अच्छी बात है, अच्छी शुरुआत है उनकी।
कहीं ऐसा तो नहीं हो कि जैसे अभी विधानसभा चुनाव के बाद हुआ था, लोकसभा में सात आ जाएं और फिर सीटों की कम बड़ी माइनस प्लस हो, तो फिर एक बार ये गठबंधन टूट।
ये तो भविष्य की बात है ना, राजनीति में आ, सब चीज़ संभव है, समझ गए कि नहीं, एक बात जान लीजिए। तो ये तो भविष्य की बात है। अभी जो वर्तमान परिस्थिति में जो है वो सारा चीज़ बिहार के लिए ऑल is well है।
थैंक यू हमसे बात करने के लिए और हमें समय देने के लिए। तो ये थे प्रोफेसर अशोक कुमार जी, जो बिहार से हैं और बिहार की राजनीति पर अच्छी समझ रखते हैं, सामाजिक कार्यकर्ता हैं। धन्यवाद।